ट्राफिक अवलदार का काम करके ठक गए हो क्या? बेटा लड़कियों के तरह महदी क्यों लगाई है? लड़किया महंदी लगाती है, मैंने को पर लगाई है। तुम्हें कोई प्रॉब्लम है? तुम्हारे बाल लाल करने है? अरे यार यार या बद्बू, हाथ दोने के लिए मिनरल वाटर दो यार। पीजे बाबू, उठो पीजे बाबू, सोना बहुत महेंगा हो चुका है, सोने से सोना सस्ता थोड़ी न हो जाएगा। ड्यूटी के समय पर सो रहे हो, ट्वेंटी मार्क्स माइनस हो जाएगा। माइनस मार्क्स किस लिए है? शट आप। ठीक है, मानता हूँ मैंने इसे मारा है, एक हफते के लिए मुझे सस्पेंड कर दो। तुम्हें पताये कितनी जोर से मारा है, ठतपड की उच उसके पिताजी तक चली गई। क्यों इसके पिताजी का कान बहुत बढ़ा है। ने उनका हाथ बहुत बढ़ा है। तुम्हारे कान के नीचे अच्छे आवाज आएगी। कॉन है जिसने मेरे मेरे को मारा। तुमने मेरे बेटे को छुआ। छुआ नहीं मारा। और क्यों भें। उसे मारूंगा तो जबरदस्ती यहां लाओगे। पुलीस स्टेशन नहीं ले जा सकते थे। यहां इस भटी जोपड भटी। अगर मुझे हाथ लगा ना तो सब पर केस कर दूंगा। चलता हूं। तुम सब लोग जाओ। रूको इसे जाने मत देना मैं अभी आ रही हूं। हाँ हाँ वह यहीं पर है कहां जाएगा बैट जा। क्या बच्चों तुम लोग पढ़ने जाते हो कि लड़ने जाते हो। आज कल कुत्ता बिली भी कहने लगें क्या इंसानों की तरह लड़ रहे हो। बच्चों को पहले खाना खाने तो फिर डाटना। यहलो। बेटा आज तुम्हारे बापु तुम्हारे लिए मचली पकड़ के लाए हैं। मेरे बेटे को मचली भाद बहुत पसंद है। बेटा तुमने मेरे सीधे साधे बेटे को पिटा बहुत ही अच्छा किया। यह पात साल से उतनी दूर पढ़ाई करने गया। और साल में सिर्फ एक ही बार आता है। तुम्हारे गुस्से की वज़े से साल में दूसरी बार देख रहे हैं। क्या कर दियो मा इसे यह सब क्यों कह रही हो। खाना धोना भूग लग रही है। बेटा अच्छा हुआ तुमने चहरे पर मारा। इसके पेट भी नहीं मारा। क्योंकि डॉक्टर ने कहा है कि इसे लीवर को प्रावलम है। ने ने चोटा मोटा प्रावलम है। ठीक हो जाएगा। आप लोग मुझसे नाराज नहीं है। आप मुझे मारना नहीं चाहते हैं। मेरे बेटे की ही गलती होगी। तभी तो तुम गुस्सा हो गए। मुझे यकित है कि इसे मार के तुम्हारा गुस्सा शांथ हो गया। हम लोग पान पढ़दवार हैं। हर बात पे रहनने लग जाते हैं। पर तुम तो पढ़े लिखे हो। इसलिए बिना बात नाराज नहीं होते होगे। मैंने सही कहा ना। अभी तो शांद बैठे हो। बाद में इस पर गुस्सा मत करना। क्या पिताजी। गुस्सा कैसे हो सकता हूं। मेरा दोस्त है। बेटा, खाना अच्छा नहीं बना गया। नहीं माजी, बहुत अच्छा बना है। खाओ ना बेटा। अले अरे, एलो पानी पेट, एलो। बेटा, जब हमारा बेटा एक साल पर खराता है। तो हमें उसे भर पेट खिलाने के लिए लोगों से अनाज उधार लेना पड़ता है। इसलिए वो हासल में ही रहता है। वहां उसे भर पेट खाना मिलता है। बिना खाएप ये पढ़ाई ठीक से कहां होती है। बेटा, मेरे बेटे का पिछले पांस साल में कभी किसी से जगड़ा नहीं लागता। तुम भी आप उसके साथ मत लड़ना। उसके जिन्दगी बरबाद हो जाएगी। अपना ख्याल रखना। पीजे, तुम चलो मैं थोड़ी देर बाद आता हूँ। ये अहस्टल के दोस्ते के लेखाना। और हाँ, ये लाटेन, तर रास्ते में काम आएगा। अपना ध्यालत रहाँ। सौरी ये, दोस्ते में सब्चादा है बीजेए। Enjoy! सौरी है। सौरी है। सौरी है। सौरी है। ये सब कैसे हुआ, कुछ तो बता भीजे। मैंने अपनी आखों से भूत देखा। भूत देके बेवोश होगे। भूत मुझे देखकर भागने लगा और मैं उसके पीछे भागा और गिर गया। सच कह रहा हूं। मैंने नजाने कितने भूत भगा दिये हैं। डर चोड़ो ये चाय के सब गोली खा लो, भूत का डर भाग जाएगा। भूत से भी डरावनी चीजे एक्जाम जो दस दिन में होने वाली है। पास हो जाओ या बोरी अब उस तरह समेट लो। मैं पास हो कर दिखाऊंगा। पास हो कर दिखाऊंगा। मैंने डिसाइड कर लिया। किसी भी हालत में ये एक्जाम पास करके दिखाऊंगा। कर सकता है यार तू कर सकता है। लेकिन कैसे यार कैसे। कैसे क्या। पास होने के लिए बुक्स के पास जाना पड़ता है और वैसे भी तुमने शेहर में फर्स्टियर तो पास किये यह ना मैंने पास होने के लिए पैसे दिये थे कितने एक पेपर के 10,000 रुपए तीन महिने से सोच रहा था कल पढ़ूंगा कल पढ़ूंगा अपकाप पढ़ूंगा देखा तुम्हारी घिसी पेटी बाते सुनकर ये चट भी पग गया और गिरने लग गया अग्ली बार ना खुले आस्मान के नीचे बात करना ताकि किसी को चोड़ करनेगा मैं यहां सारी रात पढ़ाई करने बैठोंगा इसी बीच मौका देखकर आनन्द मेरे हाथों पर चत का एक बहुत भारी टुकड़ा गिराएगा मेरा हाथ जखमी हो जाएगा फिर मैं एक्जाम कैसे लिखूंगा तुम में से किसी एक को मेरा अनन्द लिखेगा हंड़िट परसेंट पास हो जाओंगा एक साल का टेंचन खतम अगर सच में तेरे हाथ पर गिरिया तो तुझे मेरे टाइमिंग का कोई बेसिक आइडिया नहीं है मैं अपने हाथ यहां रखूंगा और फिर चत का टुकड़ा गिरेगा वो गिरते ही हाथ अटा लूंगा कड़क टाइमिंग है मेरी जट की टाइमिंग तुझे ज्यादा अच्छी दर्द हो रहा है क्या सुनाए ना मरत को दर्द नहीं होता है मेरे राजा कि लापरवाई का नतीजे है क्या हुआ मेरे हाथ से आपके पोलियोग्रस दॉलेच की वज़े से मैं अपने हाथ से हाथ दो बैठा यह सब कैसे हुआ मैं तो पढ़ाई करने की कोशिश कर रहा था सर आग बंद करके धुआधार पढ़ाई मेरे चारों और मेरा सिलिबस घूम रहा था लेकिन क्या फाइदा अब मुझे नियाए चाहिए मैंने देख्या कि मैं आमरण अंशन करने वाला हूं अरे पढ़ता नहीं कि अन्शन में खाना नहीं मिलता हूं यह बात पहले नहीं बता सकता था नंगे सत्यागरा करेंगे अंशन कैंसल होगा मज़ा कर रहा था अनन तु लेख देना यह लिखेगा सर यह तुम्हारी अपनी चाल है न मुझे फसाने के लिए नहीं होगा मैं ऐसा होने नहीं दूगा लेकिन ऐसा ही होने वाला है बड़े बाप की बिगड़ी ओलाज जल्दी सुधर जा सुना क्या सुन रहा हूं कान खोल कर सुन लो आज के बाद तुम कॉलेज के किसी लड़के पर हाथ नहीं उठाओगे समझे हाथ तो मैं धोने के लिए नहीं उठा सकता किसी को क्या खाक मारूंगा एक और शर्त पताना तुम्हें भूली गया एक साल के लिए तुम्हें स्टूडेंट्स यूणियन का प्रेजिडेंट बढ़ना पड़े लेकिन तुम्हारी जगाए एक्जाम में कौन लिखेगा इसका फैसला हमने कर लिया है ओके कौन है बेटा बिंदू लेकिन स्टूडेंट यूणियन का प्रेजिडेंट बनना है बेंदू मेरा पेपर लिखेगी मेरे फोन में दादाजी का फोटो है जड़ा दिखाना दादा तुने मुझे नानी याद दिला दी ने कहती आपा इंटरवल होई है थोड़ी दिर बात में दाओ हे मा आज प्रेजे का असली एक्जाम है प्लीज उसे पास करवा दे वो बुक टच भी नहीं करता उसकी सारी किताबे ने की नहीं पड़ी है हम उसका मजाग नहीं उड़ा रहा है उसके लिए दुआ मांग रहा है माता प्लीज इसकी बातों का बुरा हुआ ना किसी तरह उसे पास करवा दें क्या हो अपीजे क्या सोच रहा है जब जेब में पैसे थे बहुत लोग आसपास दोस्त बलकर गुंगते थे पर सच्छे दोस्त क्या होते हैं आज पता चला डोंट वरी बेस्ट अफ लग हिंदी में बोल यार याद रखूंगा अच्छुन मत रखूंगा तो बली का बक्रा तही आर हो गया तो बली का बक्रा तही आर हो गया नहीं सर यह तो एक्जाम देने जा रहा है एक ही तो बात है इस बार पुरे 25 परसेंट लाँगा एक पैन से एक जबाब लिखने यहां जा रहे हो एक्जामॉल इदर है यहां से जाओ जाओ एक्जाम आती यह भीगी बिल्ली बन जाता है क्या करें रोग अभी कोई चीट तो नहीं चुपाई है चीट चुपाऊंगा इन हातों से बिंदू यह एक्जाम ना मेरी जिंदगी कितर अच्छल शेक्सपेय हमलेट के बारे में क्या जानते हो एलमेट का तो पता नहीं अच्छा बनाते हैं जानते हो यह नहीं पता नहीं आर के नारायन नाम का मेरा बच्पन में दोस्त था लंगोटिया यार था मेरा पाता पैरडाइस लॉस्ट पैरडाइस होटेल की बिर्यानी यह तुम नो कुछ आता नहीं तो एक्जाम तेने क्यों आयो क्योंकि मैं ये लाइफ जीना ही नहीं चाहता मुझे चाहिए लग्जिरी, पब, पाटीज, फ़न, रिजॉर्ट्स और इसके लिए मुझे पैसा चाहिए अपनी पुरानी जिंदगी वापस चाहिए थोड़ी सी पढ़ाई की है लेकिन अगर तुम भी थोड़ी सी हेल्प कर दो तुम मुझे यह सब क्या लिख रही हो तु कर दो